दोस्तों, इच्छामती नदी के किनारे बसा एक छोटा सा गांव श्यामपुर और इस गांव की प्रकृति बड़ी सुंदर लगती थी। कुछ घर बिखरे हुए हैं और गांव के किनारे पर एक विशाल ताड़ का पेड़ है और इसके बगल में छोटा सा मिट्टी का बना हुआ एक घर है। घर रामू का है। पिता रामू अपनी पत्नी और दो छोटी बेटियों को छोड़कर प्रदेश में काम करने गए, लेकिन फिर कभी नहीं लौटा। और विमला के पैसों की कमी और गरीबी के कारण सब्जियां बेचने जाती थी और बाजार गांव से दो मील दूर है। सुबह जल्दी जाया करती थी और शाम को लौटाना भी था और सामान्य जीवन जिया करते थे। तो उनके घर के बगल में ताड़ का पेड़ था और बच्चों को उसे पेड़ के आसपास नहीं जाने दिया जाता था। लोगों का मानना था कि उस्ताद के पेड़ में बहुत भयानक भूत था। गर्मी का मौसम था और चारों तरफ बादल छा गई थे और बाजार में भी तूफान चलने लग जाता है। और विष्णु विमला से बोलता है, बारिश तेजी से आ रहे हैं, जरा ठहर जाओ। नहीं विष्णु दादा, मेरी बेटी अकेली है घर पर, बेटी इस तूफान में तुम नहीं पहुंच पाओगी। और भयंकर चारों ओर काले बादल छा गए और घर के बाहर दोनों बहन अपनी माँ का इंतजार कर रही थी और बच्चे बहुत डर रही थी। और बच्ची कहती है, आज माँ नहीं आएगी, तो उसकी छोटी बहन कहती है, मुझे बहुत डर लग रहा है। दोनों बहन अंदर चले गए और दरवाजा बंद कर लिया और दोनों बहन सुबह के बने हुए चावल खाकर सो गई। और वह भूत उसकी माँ का रूप में आता है और लड़की दरवाजा बंद करके तीनों बिस्तर पर सोते हैं। छोटी लड़की उसकी दीदी की तरफ मुंह करके सो गई तो छोटी लड़की बहुत दुखी होकर उसकी दीदी से कहती, दीदी मेरी पीठ बहुत दर्द कर रही है। तो नीरू उसकी माँ की तरफ देखती है तो लड़की देखती है कि उसकी साइड में भूत है जो लड़की को पीछे से खा रहा था और लड़की डर के मारे कांप रही थी और लड़की पेशाब का बहाना करके निकल जाती है और दरवाजे के कुंडी लगाकर और भूत तड़पने लगा और दोनों बहन भागने लगी और भूत दरवाजा तोड़कर बाहर आ गया और लड़कियों के पीछे भागने लगा और लड़कियां पड़ोस के घर में भागकर दरवाजा बजाने लगी और पड़ोसी ने दरवाजा खोला। लड़की बोलती है, हम लोगों को बच्चा लो, वह मार डालेगा। और पड़ोसी ने अंदर लेकर दरवाजा बंद कर लिया और पड़ोसन उस लड़की के दवा लगाती है और लड़कियों माँ आती है। दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।